नमस्का आप देख रहे हैं किन्नी टाइम्स तो नजर डालते हैं दिन बर की बड़ी खबरों पर पुलिस के एक अधिकारी ने ब्रहस पतीवार को बताया कि हत्या के कारणों की जांच की जा रही है अधिकारी ने कहा कि दमपती का 20 वर्श बेटा कथित तौर पर विशिप्थ है रेनी गुंटा थाना की निरिक्षक अंजु यादव ने मीडिया को बताया कि महीला ने आज स तो कटे हुए सिर को खून से सना पाया अधिकारी ने कहा कि महीला ग्रहनी है जबकि व्यक्ति या प्लास्टिक बॉक्स निर्मान इकाई का संचालन करता था याद दिला दें कि पिछले साल अगस्त के महीने में भी आंध्रि प्रदेश से एक हैरान कर देने वाली घटना सा पुशिकी थी लेकिन बाद में महीला की चालाकी का भंड़ा फोड़ हो गया था मृतिक की पहचान चिलका रमेश के रूप में हुई थी जो ताधी कोंडा कृशी बाजार में सुरक्षा गार्ड के रूप में काम करता था पुलिस ने बताया था कि मृतिक और इसकी पतनी निर्मला के बीच अक्सर जगड़ा होता था, खास कर जब वो लकवा ग्रस्त था, कई बार दोनों के बीच तीखी नोग जोग होती थी, जिसके बाद एक दिन गुसाई महिला ने कतित तौर पर अपने पती के सिर पर पत्थर से वार कर दिया।